Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. Friends, आपको बता दें varg 3 की जो फाइनली merit list है वो कब तक आएगी और यहाँ पर किस ज़िले में कितने पद खाली हैं। तो merit list आने से पहले आपको पता होना चाहिए कि किस ज़िले में कितने पद खाली हैं। और आपकी जो यहाँ पर, अ, साइट है ये अपडेट कर दी गई है कल, तो यहाँ पर आप सारी चीज़ें देख सकते हैं। कुछ ज़िलों में यहाँ पर पद वृद्धि भी की गई है, क्योंकि आपने निर्देश पढ़े होंगे, वहाँ स्पष्ट तौर पर कहा गया था कि आपकी जो है विभाग के अनुसार पदों में वृद्धि भी की जा सकती है और कमी भी की जा सकती है, ठीक है। तो हमें मोस्टली 51,000 पद के लिए तो मांग करनी ही है और यहाँ पर कुछ पदों में वृद्धि भी की गई है। तो ये रोस्टर आप देखेंगे अपडेट हो चुका है और हर ज़िले में आपको देखने को मिल जाएंगे कि कितने पद रिक्त हैं कैटेगरी के अनुसार भी, ठीक है। अब आप ये भी यहाँ पर देख सकते हैं कि जो जैसे मान के चलिए कोई ज़िला है, जैसे सिंगरौली है, ठीक है, तो यहाँ पर ओपन मतलब ओपन कैटेगरी के लिए कितने पद खाली हैं, वुमेन के लिए कितने पद खाली हैं, ठीक है, एक्स सर्विसमैन या फिर आपके जो अतिथि शिक्षक हैं उनके लिए कितने पद खाली हैं और ऐसे कौन-कौन से ज़िले हैं जहां पर आपको चॉइस फिलिंग का मौका नहीं मिलेगा। तो यहां पर जितने भी आपके रोस्टर में ज़िले दिए गए हैं जहां पर भी रिक्त पद हैं तो वहां तो आपको चॉइस फिलिंग करनी है और कम से कम 50, वहां पर, अ, स्पष्ट कहा गया है कि कम से कम 50 स्कूलों की चॉइस फिलिंग आप ज़रूर करें, ठीक है, 50 ज़िलों की। तो आइए देख लेते हैं रोस्टर। और ये आपकी साइट जो है कुछ दिनों पहले इन्होंने ये सारी चीज़ें यहाँ से हटा ली थी, लेकिन कल इन्होंने फिर से यहाँ पर ये सारी चीज़ें अपडेट करके डाल दी हैं और जिसमें आपकी कुछ ज़िलों में पद वृद्धि भी देखने को मिली है। तो आपको यहाँ दिया है प्राथमिक शिक्षक जिलेवार प्रवर्गवार रिक्तियाँ। अब ये आपकी स्कूल शिक्षा विभाग की दी गई हैं और ये जनजातीय कार्य विभाग की, ठीक है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक पीडीएफ, अ, डाउनलोड हो जाएगा। तो उसको डाउनलोड करके आप सारे जिलों की, अ, रिक्तियाँ देख सकते हैं कि कहाँ पर कितनी रिक्तियाँ हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ दिए हैं जिले के नाम, तो सबसे पहले है सिंगरौली, ठीक है। अब सिंगरौली में जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल जो खाली पद हैं वो है 789, आप ये देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब यहाँ कैटेगरी के अनुसार यदि बात करें तो यूआर कैटेगरी के लिए कुल जो रिक्त पद हैं वो हैं 376, इसी तरह से एससी के लिए हैं 744, एसटी के लिए हैं 281, ओबीसी के लिए हैं 249 और ईडब्ल्यूएस के लिए हैं 139। तो टोटल इस प्रकार से मिलाकर के 1789 पद खाली है। यहाँ पर पहले लगभग 1600 पद थे जो कि कल इन्होंने अपडेट करके डाला है, तो इसमें कुछ पदों की वृद्धि भी हो गई है, ठीक है। अब ये तो हुए टोटल कि कितने पद खाली हैं। अब यहाँ आप देख रहे हैं ओपन वैकेंसी, मतलब जो मेल होते हैं तो इनके टोटल कितने पद खाली हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं इनके टोटल हैं 895, ठीक है। इसी तरह से जो फीमेल हैं, वुमेन हैं, उनके कितने पद खाली हैं, तो 800 यहाँ पर 94 पद खाली हैं। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं एक्स सर्विसमैन जो हैं इनको 10% का रिजर्वेशन दिया जाता है, तो इनके भी यहाँ पर मतलब, अ, जो आपकी डिसेबिलिटी होती हैं वो 21 प्रकार की होती हैं, तो उनमें सारी को मिला करके और यहाँ पर ये चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है। तो ये दिया गया है। तो इसी तरह से आप हर ज़िले का कैटेगरी वाइज देख सकते हैं कि कहाँ पर कितने पद खाली हैं और टोटल कितने पद खाली हैं, ठीक है। तो ये तो हुआ सिंगरौली का। इसके बाद ऐसा ही दिया गया है शिवपुरी ज़िले का, ठीक है। तो शिवपुरी में टोटल कितने पद रिक्त हैं, तो 820 हैं। इसी तरह से आपके टोटल जो ओपन वैकेंसी है उसमें कितने पद खाली हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने हैं, 411। इसी तरह से जो फीमेल है उनके कितने हैं, 409। और फिर ये सारी चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक एक करके देख सकते हैं कि किस ज़िले में कितने पद खाली हैं और आप किस कैटेगरी में आते हैं, तो वो कैटेगरी भी देख सकते हैं कि किस ज़िले में किस कैटेगरी के कितने पद खाली हैं। जैसे छतरपुर हो गया, इसके बाद आपका गुना हो गया, उमरिया हो गया, श्योपुर हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका मुरैना, सीधी, सीधी के बाद ये दिया गया है हरदा, हरदा के बाद आपका अशोकनगर, शहडोल, फिर इसके बाद कटनी, पन्ना, खंडवा, रायसेन, नरसिंहपुर। नेक्स्ट है आपका बुरहानपुर, उज्जैन, सागर, दमोह, दमोह, ठीक है। तो इतने जो ज़िले हैं यहाँ पर आपके दिए गए हैं जहाँ पर खाली पद हैं। तो आपको बता दें कि जो आपके इक्यावन बावन ज़िले हैं, इनमें से कुछ ज़िलों में तो कोई भी पद खाली ही नहीं है। और इन्होंने चॉइस फिलिंग में कहा है कि करीबन आपको कम से कम पचास स्कूलों में, मतलब पचास ज़िलों में चॉइस फिलिंग करनी है। और यदि आप ऐसा नहीं करते तो विभाग अपने अनुसार आपकी जो पद स्थापना है वो कर देगा। तो आपको ध्यान रखना है और ये भी देख लेना है कि कहाँ पर कितने पद खाली हैं और आपको किस तरीके से चॉइस फिलिंग करनी है। तो ये तो हुए आपके स्कूल शिक्षा विभाग, ठीक है। इसी तरह से आपका जो ट्राइबल विभाग होता है, तो दोनों में जो संयुक्त counselling है, तो इन्होंने निर्देश में भी स्पष्ट तौर पर कहा है कि आपको जो है आ, किसी भी विभाग में आपकी ज्वाइनिंग दे सकते हैं ये, और इसके लिए जो अभ्यर्थी हैं वो दावा नहीं करेंगे कि हमें इसमें बदलाव करना है, क्योंकि किसी भी हाल में बदलाव संभव नहीं है, ठीक है। इसके बाद आपकी जो वैकेंसी है उनकी संख्या में थोड़ी पद वृद्धि हुई है, हो सकता है कि आगे भी और आपकी पद वृद्धि हो जाए। और आपकी जो merit list है, फाइनली merit list आपको पंद्रह फरवरी के समथिंग देखने को मिल जाएगी। हो सकता है कि एक दो दिन में ही ये आ जाए, ठीक है, क्योंकि जो विभाग है उसने अभी तक वर्ग एक वर्ग दो की ज्वाइनिंग नहीं दी है, तो फिर ये varg 3 में भी ये डिले कर सकते हैं, जैसा इन्होंने आपकी merit list के समय किया था। merit list आनी थी आपकी आठ तारीख में, लेकिन इन्होंने अपरिहार्य कारण बता करके और डेट को आगे बढ़ा दिया था। तो हो सकता है आपकी जो merit list है उसमें भी थोड़ी सी देरी हो जाए, ठीक है। लेकिन आपको बता दें कि पंद्रह फरवरी आप बिल्कुल मानकर चलिए कि यहाँ तक आपकी जो डेट है, सॉरी लिस्ट है, merit list, वो आ जाएगी। इसके बाद आपको चॉइस फिलिंग करनी है और आपकी जो ज्वाइनिंग है मार्च आ, मतलब लास्ट तक हो सकती है, हो सकती है, ठीक है। और इसमें ये जल्दी भी कर सकते हैं और थोड़ा सा टाइम भी ले सकते हैं, क्योंकि ये विभाग है और जैसा ये चाहेंगे वैसा ही होगा, ठीक है। तो यदि आपको सेशन पसंद आया है तो शेयर जरूर करना। और आपको बता दें कि आपकी जो सेकंड counselling है उसका नोटिफिकेशन भी आपका अट्ठाईस फरवरी को देखने को मिल जाएगा, रोस्टर आ जाएगा और वहाँ आपको पता लग जाएगा कि किस कैटेगरी में कितने पद खाली हैं और करीबन जो आपकी सेकंड counselling है वो दस हज़ार पद मानकर चलिए इतनी पर तो होगी ही, ठीक है। और इसके अनुसार आपने cuttoff देख ही लिया होगा कि आपका जो cuttoff है क्या रहने वाला है सेकेंड counselling का, क्योंकि जो वेटिंग है वो आपकी सौ परसेंट क्लियर हो जाएगी। तो आपकी जो वेटिंग लिस्ट है वो कहाँ तक गई है उससे तीन नंबर कम ही मानकर चलिए, तीन नंबर यदि वेटिंग से कम है आपकी तो आपका नाम हंड्रेड परसेंट सेकेंड counselling में आ जाएगा, ठीक है। यदि आपको सेशन आया है पसंद तो शेयर जरूर कर देना। Thank you.